वेलकम साल आफ यू ए एम मैस्ट रिएल पर आप सभी का स्वागत हैं CSI NIT December 2019 का ये questions हैं बहुत ही important है अपसे कल जब रहा है और ये बहुत ही famous questions है इस तरह का questions अगसर exam में आता भी है मैंने पिछले भी जब मैंने online test लिया था उसमें भी इस तरह के questions को बताया था simple सा इसके लिए मैंने एक funda बताया था आपको सिभार एक book में मिल जागा पहले आपको field हो अगर तो field का एक छोटा सा circle ये field बन जाता है उसके बाद हम occlidean domain वाला circle बना लेते हैं इस तरह से एक एक करके सारे occlidean domain बन गया उसके बाद जो work out आता है हमारा PID का आता है इस तरह से ये एक fundamental इस तरह से हम PID बना लेते हैं ध्यान रखिए बहुत simple उसके बाद जो आता है हमारा UFD आ जाता है ठीक है ये इस तरह से और फिर जो सबसे बड़ा जो आएगा ये वाला portion इन सब को मिला करके हमारा बन जाता है Euclidean Integral Domain तो अब जिस format में जो बनता है आप उसको देख लिए simple सा कौन सा है field Euclidean Domain Euclidean PID PID UFD ठीक है और उसके बाद फिर क्या है integral domain तो एक simple सा ये concept है इस figure को आप हमेसा याद रखे और इस से बहुत सारे questions को किया जा सकता है तो ये आपको हमेसा ध्यान रखना है ब X is the field तो ये field है आपका तो field है तो क्या होगा आपका Euclidean Domain भी हो जाएगा उसके बाद PID भी हो जाएगा UFD हो जाएगा चौथे हम option में कर रहा है कि PID but not Euclidean Domain तो ये नहीं होगा ये क्योंकि यहाँ पे दोनों हैं तो ये option जो हमारे आपके हैं ED 1st 2nd 3rd या जो भी order changes हो तो order case आप से आप इसको change कर सकते हैं बट एक basic बहुत फंडामेंटल इस figure के दुरू हम इसको कर बाएंगे So take care, thank you, bye bye